दोस्तों, जैसे जैसे समय बदलता जाता है, बहुत सारी चीज़ें बदलती हैं और जो चैलेंज हमारे सामने आते हैं, उनके नए नए सॉल्यूशंस भी सामने आते हैं। समय रहते हमें भी उन सॉल्यूशंस को समझना चाहिए। आज के समय का बिग चैलेंज है डिस्ट्रैक्शन, टाइम को मैनेज ना कर पाना और प्रोडक्टिव ना हो पाना। और इसी चैलेंज को सॉल्व करने के लिए जो नई थ्योरी, जो नया कॉन्सेप्ट आज हम डिस्कस करने वाले हैं, वो है Mind Management का, ना कि Time Management का। आज की book summary है mind management not time management, productivity when creativity matters, जिसे लिखा है David Kadavy ने। आप अपने चारों ओर देखते हैं कि रोज लोग पैसा कमाने की भाग दौड़ डीएच में लगे रहते हैं, इसलिए आपको हर एक सेकंड को सही जगह पर इस्तेमाल करना चाहिए। पैसा कमाने के लिए आप अपना कैलेंडर अलग-अलग एक्टिविटीज से इस कदर भर देते हैं कि आपके पास आराम करने का वक्त ही नहीं होता। और इतना ही नहीं, आजकल तो लोग मल्टीटास्किंग भी करने लगे हैं, यानी कई काम एक साथ करना, जैसे लंच करते हुए अपने ईमेल का जवाब देना। क्या यह वही हसल कल्चर यानी भाग दौड़ डीएच वाला कल्चर है जिसका एक हिस्सा बनकर सभी गर्व महसूस करते हैं? क्या हमेशा थका थका रहना, गुस्सा करना या परेशान महसूस करना आम बात हो गई है? ये समरी ये साबित कर देगी कि Time Management अब किसी काम का नहीं रहा और इससे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। आप ये सीखेंगे कि Mind Management सक्सेस पाने और कोई भी काम करने में कैसे आपकी मदद कर सकता है। आप ये भी सीखेंगे कि कुछ पाने के लिए आपको किसी भी तरह की जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। Time Management नहीं, Mind Management अपने गोल्स को पाने का बेहतर तरीका है। तो आइए शुरू करते हैं इस लॉन्ग जर्नी की शुरुआत इस पहले चैप्टर से, dot mind management not time management. इस बुक के ऑथर David Kadavy खुद को एक राइटर नहीं मानते थे। उन्हें बचपन से ही लिखना कुछ खास पसंद नहीं था, लेकिन एक दिन उन्हें एक ऐसी बुक डील ऑफर की गई जिसे कोई बेवकूफ ही मना करता। इसीलिए डेविड ने अपनी लाइफ को इस तरह प्लान किया ताकि वो एक बुक लिख सके। सबसे पहले उन्होंने इस बात का ध्यान रखा कि उनके पास बुक लिखने के लिए अच्छा खासा टाइम हो। उन्होंने अपने दोस्तों के साथ डिनर और दूसरे प्लान्स को कैंसिल कर दिया और इनकी जगह अपने राइटिंग सेशंस को रखने लगे। डेविड ने डेट्स पर जाना भी छोड़ डी एच दिया, यहाँ तक कि अपनी ग्रोसरी और खाना भी घर पर डिलीवर करवाने लगे। उन्होंने अपनी बुक लिखने पर फोकस करने के लिए जी जान लगा दी थी। एक राइटर के दिमाग में शब्दों का जैसे एक पिटारा सा होता है, पर वो शब्दों के साथ खेल जाते हैं। लेकिन डेविड के लिए ये सब इतना नेचुरल या आसान नहीं था। जब वो लिखने बैठते हैं तो एक शब्द भी नहीं लिख पाते थे और ना जाने कंप्यूटर के सामने बैठे-बैठे यूँ ही कितने घंटे निकल जाते।
फिर उन्हें खुद पर प्रेशर महसूस होने लगा। डेविड को अगले कुछ हफ्तों में बुक का 25 परसेंट काम खत्म करके पब्लिशर को दिखाना था। अगर वो ऐसा नहीं कर पाते तो डील कैंसिल हो सकती थी। डेविड अपनी फैमिली और दोस्तों को निराश नहीं करना चाहते थे और हड़बड़ाहट में उन्होंने कोस्टारिका में एक रिट्रीट ज्वाइन करने का मन बनाया। वो ये बात अच्छे से जानते थे कि वहाँ जाकर भी वो कुछ नहीं लिख पाएँगे। क्या इसका मतलब यह है कि ज्वाइन करने से उन्हें पछतावा हुआ था? बिल्कुल हुआ था। लेकिन डेविड ने सोचा कि जगह बदलने से शायद उन्हें राइटर्स ब्लॉक से बाहर निकलने में मदद मिलेगी। डेविड को रिट्रीट के लिए हाँ कहने के बाद पछतावा होने लगा और वो अपने घर से बाहर निकल गए। वो अपनी फ्रस्ट्रेशन को दूर करना चाहते थे, तब उनकी मुलाकात डिएगो से हुई। वो रोड के दूसरी तरफ थे, जब उन्होंने डेविड को इस तरह बुलाया जैसे मानो दोनों दोस्त थे। डिएगो ने हाथ से इशारा करते हुए डेविड को बुलाया और उनसे स्पेनिश में बात करने लगे। डेविड एक बेवकूफ की तरह नहीं दिखना चाहते थे, इसलिए उन्होंने डिएगो की बात का जवाब दिया। उनसे बात करने पर डेविड को पता चला कि डिएगो ऐसे ही कुछ बात करना चाहता था। उन्हें बीच पर घूमना और बारिश का मौसम बेहद पसंद था। उनकी बातें ज्यादा लंबी तो नहीं चलीं, लेकिन डेविड को इसके बाद काफी अच्छा महसूस हो रहा था। जब डेविड घर लौटे तो दोबारा कंप्यूटर के सामने बैठ गए। अगले एक घंटे में डेविड पहला चैप्टर लिखने में कामयाब रहे। इससे डेविड को समझ में आया कि ऐसा क्या हुआ था जिससे वो लिख पाने में कामयाब रहे थे। इसकी वजह लिखने के लिए समय निकालना नहीं था। Time management अब इफेक्टिव यानी कारगर नहीं रहा है। आपको टाइम की नहीं बल्कि लिखने के लिए सही मेंटल स्टेट में होने की जरूरत है। इसे ही डेविड Mind Management कहते हैं। Mind management का मतलब है अपनी क्रिएटिव एनर्जी को प्रायोरिटी देना, लेकिन ये आपका वक्त भी जाया कर सकता है। आपने कभी अपनी लंबी टू डू लिस्ट को देखकर जीरो मोटिवेशन महसूस किया है? ऐसा हम सभी के साथ होता है। फिर भी Mind Management से आप इस मुश्किल से निकल सकते हैं। Mind management का मतलब है किसी काम या प्रॉब्लम को अलग नजरिए से देखना। Time management में आप खुद से ये पूछते हैं कि अभी मैं क्या कर सकता हूं? ज्यादातर समय इस सवाल की वजह से आप टाल मटोल करने लगते हैं। आप ये जानते हैं कि आपको कुछ करना चाहिए, लेकिन उसे करने के लिए आपके पास फोकस और मोटिवेशन नहीं होता है। दूसरी तरफ Mind Management में आप खुद से पूछते हैं कि अभी मैं कौन सा काम करने के मूड में हूं और मुझे ऐसा क्या करना चाहिए जो मेरे मूड के साथ फिट हो सके। अपने काम को पूरा करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आपका मेंटल स्टेट और वो काम दोनों एक दूसरे के साथ मैच करना चाहिए।
इससे एनर्जी और वक्त जैसे रिसोर्सेस वे नहीं होते। नेक्स्ट चैप्टर है क्रिएटिव स्वीट स्पॉट। क्रिएटिव होना कोई ऐसी चीज नहीं है जो आसानी से आपके अंदर आ जाती है। ये कोई ग्रोसरी नहीं है जिसे आप खरीद कर ला सकते हैं। क्रिएटिविटी की प्रोसेसेस में वक्त लगता है। कोई कहानी सुनाने, गाना लिखने या फिर एक पेंटिंग बनाने के लिए आपका स्टेट ऑफ माइंड सही होना बहुत ज़रूरी है। डेविड क्रिएटिव मोड में घुसने के लिए दो तरह की थिंकिंग का इस्तेमाल करते हैं, जो है डाइवर्जेंट थिंकिंग और कन्वर्जन थिंकिंग। डाइवर्जेंट थिंकिंग तब होती है जब आपके थॉट यानी विचार बिखरे हुए होते हैं। इसमें आपका ध्यान कई चीजों पर होता है। जब आप इन अलग-अलग थॉट्स को जोड़ डीएच देते हैं तो इसे एक कन्वर्जन थिंकिंग कहते हैं। अब राइटिंग का ही एग्जाम्पल ले लीजिए। आप कुछ कहना चाहते हैं, लेकिन उसे कहने के लिए आपके पास कई तरीके हैं। पहला, आप कहना क्या चाहते हैं? क्या आप इसे फॉर्मल तौर पर कहना चाहते हैं या फिर इसे ऐसा कहना चाहते हैं जैसे आप एक दोस्त से बात कर रहे हो? क्या आप इसे कोई नाम नहीं देना चाहते या फिर आप सभी को ये बता देना चाहते हैं कि इसे आपने लिखा है? इसे डाइवर्जन थिंकिंग कहते हैं। कन्वर्जन थिंकिंग उसे कहते हैं जब आप अपने ऑप्शंस में से किसी एक को चुनते हैं। जैसे मान लीजिए, क्या आप अपने पहले प्यार के बारे में लिखना चाहते हैं? आप अपने रीडर्स के लिए अपनी राइटिंग के टोन को एक दोस्त की तरह पेश करना चाहते हैं। आप इसे कोई नाम नहीं देना चाहते हैं, क्योंकि आप खुद की पहचान सबके सामने नहीं लाना चाहते। इसीलिए अच्छे क्रिएटिव आइडियाज बनाने के लिए आपको डाइवर्जेंट और कन्वर्जन थिंकिंग दोनों की ज़रूरत होती है। अपने फाइनल प्रोडक्ट को ब्रिलियंट बनाने के लिए आपको सबसे बेहतरीन आइडियाज की ज़रूरत है। और आप इन आइडियाज को कैसे ढूंढेंगे? अपने क्रिएटिव स्पॉट को पहचान कर। आपका क्रिएटिव स्पॉट उस वक्त और उस जगह के बारे में बताता है जिसमें आप अपना बेस्ट क्रिएटिव काम कर पाते हैं। क्रिएटिव काम ऐसी चीज नहीं है जिसे आप किसी गाइड बुक की मदद से कर सकते हैं। इसमें कोई लॉजिक या कोई मैथमेटिकल फॉर्मूला काम नहीं आता। क्रिएटिव वर्क एक ऐसा अनोखा थॉट प्रोसेस है जैसे हम अक्सर इंसाइट कहते हैं। न्यूरोसाइंटिस्ट के मुताबिक इंसाइट अचानक हुए एहसास या नजरिए में हुए बदलाव को कहते हैं। इंसाइट को एक यूरेका मूवमेंट भी मान सकते हैं, जो तब होता है जब कुछ मिलने से आपकी आँखों में खुशी के आँसू आ जाते हैं। क्या आपको कभी अचानक से कोई ब्रिलियंट प्लान आइडिया आया है? उसे ही यूरेका या फिर मिल गया ये मूवमेंट कहते हैं। ये तब होता है जब अपने गाने के कुछ मिसिंग शब्द आपको अचानक से मिल जाए या आप अपनी कहानी का एक परफेक्ट प्लॉट ढूंढ निकालते हैं। आप दोबारा कुछ पेंट करना चाहते हैं, लेकिन यह नहीं जानते कि क्या पेंट करें, तो इसके लिए अपने पसंदीदा कार्टून कैरेक्टर को पेंट करने के बारे में अचानक याद आना एक यूरेका मोमेंट होगा।
दिन के खास वक्त के दौरान अपने क्रिएटिव स्पॉट को ढूंढना आसान हो सकता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको अपना दिन इसी वक्त के हिसाब से प्लान करना चाहिए। बस इतना याद रखिएगा कि ये Mind Management के बारे में है, Time Management के बारे में नहीं। आपकी एनर्जी हर एक दिन या पूरे दिन एक जैसी नहीं रहती है। जैसे जॉब पर आपकी बहुत सी एनर्जी खर्च हो जाती है, वैसे ही अपने दोस्तों के साथ सोशलिस्ट करना या अपनी पेंटिंग या नॉवल पर काम करने जैसे काम भी आपकी बहुत सारी एनर्जी ले लेते हैं। इसीलिए दिन का वो सही वक्त ढूंढ निकालिए जब आपके अंदर सबसे ज्यादा एनर्जी होती है। आपको अपने स्लीप साइकिल से भी तालमेल बनाकर रखना होगा। ये सिस्टम आपको दिन में जगे रहने में मदद करता है। इसे ऊपर जाती हुई एक लाइन की तरह सोचिए। जितना ज्यादा आप जागे रहेंगे, उतना ज्यादा आप अलर्ट रहेंगे। लेकिन जागे रहने के साथ-साथ अलर्ट रहने को आपका स्लीप डेट सिस्टम रोक देता है। दूसरे शब्दों में कहें, अगर आप एक रात अच्छे से नहीं सोएँगे तो आपका स्लीप डेट बहुत ज्यादा हो जाता है। अपने स्लीप डेट को नीचे जाती हुई एक लाइन की तरह सोचिए, क्योंकि यह आपके एनर्जी को कम करता है। आपके सर्कैडियन सिस्टम और स्लीप डेट दोनों की लाइन दोपहर के शुरुआती वक्त लगभग दो तीस बजे मिलती है। इसी वजह से आप इस वक्त सुस्त और थका हुआ महसूस करते हैं। अपनी बॉडी क्लॉक को समझने से आपको अपने काम पर आसानी से फोकस करने में मदद मिलती है। बहुत से लोग सुबह-सुबह बहुत फोकस्ड होकर काम करते हैं। जैसे बेस्ट वायलिन प्लेयर अपने दिन की शुरुआती दो चार घंटे मन लगाकर प्रैक्टिस करते हैं। मशहूर राइटर वर्जीनिया वुल्फ और साइकोलॉजिस्ट बीएफ भी ऐसा ही करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि सुबह का वक्त वो समय होता है जब लोग पूरी तरह से जगा हुए और सबसे ज्यादा अलर्ट रहते हैं। अपने क्रिएटिव स्पॉट को हासिल करने के लिए डेविड ने एक और तरीका बताया है। इसे वो फर्स्ट आवर रूल कहते हैं, जो अपने काम को पूरा करने में उन्हें डिसिप्लिन रहने में मदद करता है। जब आप अपने दिन का सबसे पहला घंटा अपने प्रोजेक्ट पर लगाते हैं तो उसे फर्स्ट ऑनवर रूल कहते हैं। और ये कोई ऐसा वैसा प्रोजेक्ट नहीं होना चाहिए, बल्कि आपका सबसे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट होना चाहिए। ऐसा करने से आप उस प्रोजेक्ट को जल्दी पूरा कर पाएँगे। इसे सुनकर ऐसा लग रहा होगा ना कि क्या ऐसा सच में मुमकिन है? तो जवाब है जी हाँ, बिल्कुल मुमकिन है। अपने दिन की शुरुआत अपने सबसे इंपॉर्टेंट काम से कीजिए, यानी कि ऐसे काम से जो आपको करना ही है। ऐसा करने से इसे पूरा करने के लिए आपके आलसी होने के चांसेस काफी कम हो जाती है। ऐसा करना उस काम में आने वाली रुकावटों को भी रोकता है। इस इंपॉर्टेंट लर्निंग को लेने के बाद बी आर एचते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, dot dot four stages of creativity.
जब आप असल में राइटिंग और प्रिंटिंग नहीं कर रहे हैं, तब भी आप राइटिंग और पेंटिंग कर सकते हैं। क्रिएटिविटी का प्रोसेसर सिर्फ राइटिंग और पेंटिंग के बारे में नहीं है। इसे social psychologist Graham Bolles control के चार स्टेज या क्रिएटिविटी के चार स्टेज कहते हैं। पहला स्टेज है प्रिपरेशन, यानी कि तैयारी करना। ये तब होता है जब आप अपने प्रोजेक्ट के बारे में सब कुछ सोचते हैं। आपकी स्टोरी में कौन से कैरेक्टर होंगे, आपका गाना कितना लंबा होगा, पेंटिंग बनाने के लिए आप किस चीज़ का इस्तेमाल करेंगे। ये ब्रेनस्टॉर्मिंग यानी दिमाग चलाने वाला स्टेज है। इसमें आपके पास अपने प्रोजेक्ट की इतनी इंफॉर्मेशन होती है कि आप एक चलते फिरते एक इंसाइक्लोपीडिया की तरह हो जाते हैं। डेविड ने भी अपनी बुक पर इसी तरह काम करना शुरू किया था। ऐसा बिल्कुल नहीं था कि वो हर रोज कुछ लिखने बैठा करते थे। नहीं, ऐसा भी वक्त हुआ करता था जब वो अपने लिविंग रूम में बैठकर इंफॉर्मेशन के ऐसे सोर्सेस को खोलकर देखा करते थे। डेविड के चारों ओर बुक्स, न्यूज़पेपर और जर्नल्स बिखरे रहते थे। उनके पास एक व्हाइट बोर्ड भी था जिस पर वो पॉसिबल टॉपिक्स और चैप्टर्स लिखते थे। डेविड ने जो रिसर्च की थी वो उस समय की बर्बादी नहीं थी। ये उन्हें क्रिएटिविटी के अगले स्टेज तक पहुँचने में मदद कर रही थी। दूसरा स्टेज इंक्यूबेशन है। यह ऐसा वक्त होता है जब आप अपने प्रोजेक्ट पर इतना एक्टिव होकर काम नहीं करते हैं। आप शायद किसी और चीज पर काम कर रहे होते हैं या फिर अपने दोस्तों और फैमिली के साथ वक्त बिता रहे होते हैं। हमें बीच-बीच में ब्रेक लेने की ज़रूरत होती है। किसी काम को तुरंत पूरा करने के लिए खुद को मजबूर करना हमेशा काम नहीं करता है। ऐसा करने से आप फ्रस्ट्रेट होने लगेंगे और आपको गुस्सा आ जाएगा। ऐसा होने से आपको अपने क्रिएटिव स्पॉट को ढूँढने में और तीसरे स्टेज पर जाने में मुश्किल होगी। तीसरा स्टेज इल्यूमिनेशन है। ये यूरेका या आहा मोमेंट है। तीसरे स्टेज को पूरी तरह नहीं समझाया जा सकता। ऐसा इसलिए है क्योंकि यह अचानक से होने वाला और अनप्रेडिक्टेबल होता है। जैसा कि बताया गया है कि अगर आप ज़रूरी तैयारी नहीं करेंगे तो आप इस स्टेज तक नहीं पहुँच सकते। आपको पहले स्टेज पर बहुत सा वक्त देना होगा। आइए जानते हैं कि पहला स्टेज आपको तीसरे स्टेज पर पहुँचने में कैसे मदद करता है। इसके लिए हम द बीटल्स के पॉल मैककार्टनी का एग्जाम्पल लेंगे। पॉल नहीं यस्टरडे नाम का वो यादगार गाना बड़े ही अनोखे तरीके से कंपोज किया था। उन्हें इस गाने की धुन अपने सपने में सुनाई दी थी। जब उनकी आँख खुली तो आंधी नींद में उठकर अपने पियानो पर उस धुन को बजाने लगे और इस तरह इतिहास के सबसे महान गानों में से एक गाना बना। लेकिन यह इतना भी आसान नहीं था। यस्टरडे लिखने से पहले भी पॉल कुछ गाने लिख और बना रहे थे। वो सालों से म्यूजिक क्रिएट करते आ रहे थे और क्योंकि वो यस्टरडे जैसा गाना लिख पाए थे, उनका काम वहीं नहीं रुक गया था। नहीं, पॉल ने यह पक्का किया कि वो चौथे स्टेज को भी अच्छे से पूरा करें, जो है वेरिफिकेशन। चौथा स्टेज वेरिफिकेशन है। ये तब होता है जब आप इल्यूमिनेशन की स्टेज में आए यूरेका मोमेंट के बारे में सोचते हैं। इसमें आप ये पक्का कर लेते हैं कि आपका जो आइडिया था वो फुल प्रूफ और ब्रिलियंट है। आप ये डबल चेक करते हैं कि किसी चीज की कमी तो नहीं है। पॉल को 100% विश्वास तो नहीं था कि उनका बनाया हुआ गाना ओरिजिनल था। उन्हें लगा कि हो सकता है कि ये भी एक ऐसी धुन थी जो उन्होंने पहले कभी सुनी थी। ऐसे वक्त में ऐसे ऐप या सॉफ्टवेयर नहीं हुआ करते थे जो ये बता सके कि कोई धुन ओरिजिनल है या नहीं। इसीलिए पॉल ने डेढ़ साल इस बात को पक्का करने में ही लगा दिया कि वो धुन उनकी खुद की थी या नहीं। इसी दौरान उन्होंने अपने गाने को बदलने के लिए उसके ट्यून और अरेंजमेंट को सुधारने पर काफी काम किया। अगर आप क्रिएटिविटी के हर स्टेज में अपना वक्त नहीं लगाएँगे तो आप कभी कोई मास्टरपीस नहीं बना सकते। आपको इस पूरे प्रोसेस के हर स्टेज से होकर गुजरना होगा। नेक्स्ट चैप्टर है the seven mental state of creative work. David का कोई स्ट्रिक्ट रिचुअल यानी रूल नहीं था, लेकिन उनके पास करने के लिए ऐसे काम और जाने के लिए ऐसी जगह थी जो उन्हें लिखने के सही मूड में लाने में मदद करते थे। अपनी छोटी सी नोटबुक में कुछ लिखने के लिए वो जॉन हैनकॉक सेंटर के नाइन्टी फिफ्थ फ्लोर पर जाते थे। ये थॉट शुरुआत में बिखरे हुए से रहते हैं, लेकिन इन्हें लिखने के बाद डेविड को वो दूसरी चीजें भी दिखने लगती है जो उन्हें लगता था कि आपने बुक में शामिल करनी चाहिए। जॉन हैनकॉक सेंटर डेविड को उनके थॉट्स को अरेंज करने में मदद करता था। एक सैंटो कॉफी नाम की एक कॉफी प्लेस थी जो डेविड को बहुत पसंद थी। वहां का मन लुभाने वाला खूबसूरत नज़ारा और कॉफी बीन्स की सुगंध उस जगह को राइटिंग के लिए एक आइडियल जगह बनाती है। डेविड की तरह आप भी अपने मेंटल स्टेट के मुताबिक अलग-अलग तरीके के काम कर सकते हैं। आपका मेंटल स्टेट इन सात मेंटल स्टेटस में से एक हो सकता है। पहला है प्रायोरिटाइज मेंटल स्टेट। यह तब होता है जब आप एक प्लान बनाते हैं। आप ये फैसला लेते हैं कि आपको क्या करने की जरूरत है और आप उसे कैसे हासिल करेंगे। इसमें आप ये भी डिसाइड करते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट है और क्या नहीं। यही तो डेविड जॉन हैनकॉक सेंटर में करते थे। दूसरा है एक्सप्लोर मेंटल स्टेट। ये रिसर्च करने के बारे में नहीं है। इसमें स्पेसिफिक सवालों के स्पेसिफिक जवाबों को देने की जरूरत नहीं होती। एक्सप्लोर मेंटल स्टेट में अपनी क्यूरियोसिटी को खुला छोड़ दिए और इसके लिए गिल्टी फील ना करने के बारे में कहा गया है। जैसे मान लीजिए कि आप कुछ प्रिंट करने का सोच रहे हैं। आपको क्या प्रिंट करना है, आप इस बात पर रिसर्च करते हैं, लेकिन इस चक्कर में आप पेंटिंग की हिस्ट्री पर एक पूरी डॉक्यूमेंट्री देख डालते।
आप अपनी क्यूरियोसिटी को फ्री छोड़ डी एच देते हैं, यानी आज़ाद कर देते हैं। तीसरा है रिसर्च मेंटल स्टेट। ये ऐसी जगह है जहाँ आप स्पेसिफिक सवाल और उसके जवाब ढूंढते हैं। डेविड ज्यादातर वक्त इसी स्टेट में रहते हैं। वे रिसर्च करते हैं कि एक चैप्टर को कैसे बनाया जाए या फिर इसे कैसे वेरीफाई किया जाए कि अपनी बुक में जो फैक्ट वो लिखने वाले हैं वो सही है या नहीं। चौथा है जनरल मेंटल स्टेट। ये वो स्टेट है जहाँ आप एक्चुअल में काम करते हैं। आप पहले दिए गए मेंटल स्टेटस में इकट्ठे किए गए आइडिया उसको जोड़ ढचकर कुछ बनाते हैं, जैसे अपना पहला ड्राफ्ट लिखना। पांचवा है पॉलिश मेंटल स्टेट। ये स्टेज उस काम को एडिट करने और तराशने का है जो आपने पिछली स्टेट में बनाया था। जैसे आप ये ध्यान देते हैं कि आपके सेंटेंस का कोई मतलब हो। पेंटिंग में आप ये चेक करते हैं कि कैनवास पर ऐसी कोई जगह ना छूट गई हो जहाँ आपने पेंट नहीं किया, या कोई ऐसा कलर तो नहीं है जिसे और ज्यादा डीप या हल्का करने की जरूरत है। छठा है एडमिनिस्ट्रेटिव मेंटल स्टेट। आप हमेशा अपने क्रिएटिव काम पर फोकस नहीं कर सकते। आपकी भी कुछ जिम्मेदारियाँ हैं जो आपको करनी होगी, जैसे अपने बिल्स भरना और अपनी फैमिली के साथ वक्त बिताना। ये मेंटल स्टेट इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपको अपनी लाइफ के दूसरे एरिया पर भी ध्यान देना होगा। आखिर में रिचार्ज मेंटल स्टेट होता है। इसमें आपको खुद को आराम देने और रिफ्रेश करने की ज़रूरत होती है। एक दिन छुट्टी लीजिए या वेकेशन पर जाइए। जब डेविड अपनी बुक को लेकर स्ट्रेस लेते हैं तो वो मसाज लेने चले जाते हैं। कभी-कभी फनी वीडियोस या मूवी देखना भी इसमें मदद कर सकता है। खुद को शांत करने और अपने माइंड को रिलैक्स करने के तरीके ढूंढें। क्रिएटिव साइकिल्स। डेविड का बड्ढा अजीब सा रूटीन था। रात को 12 बजे से सुबह चार वन बजे तक वो सिर्फ अपनी बुक पर फोकस करते थे। सुबह चार वन बजे वो लाइट ऑफ करते, अपना कंप्यूटर बंद करते और दोपहर तक सोते रहते। अगले दिन दोपहर में डेविड तैयार होते हैं और कॉफी शॉप चले जाते। वो कैफे में तब तक काम करते हैं जब तक उसके बंद होने का वक्त नहीं हो जाता था। इसी को डेविड क्रिएटिव साइकिल कहते हैं। ये एक ऐसा रिपीट होने वाला साइकिल है जिसमें अपने काम में आगे बढ़ने के साथ-साथ आपको आराम करने का वक्त भी मिलता है। क्रिएटिव साइकिल में क्रिएटिविटी के चार स्टेज होते हैं, जिसमें आप प्रिपेयर, इंक्यूबेट, एल्यूमिनेट और वेरीफाई करते हैं। क्रिएटिव साइकिल को टाइम पर बेस्ड होने की ज़रूरत नहीं है। ये हफ्तों और यहाँ तक कि कई अलग-अलग मौसम पर बेस्ड हो सकता है। आइए क्रिएटिव साइकिल का एक एग्जाम्पल देखते हैं। बेथ क्रिएटिविटी की पहले स्टेज प्रिपरेशन को रात में करना पसंद करती है। रात की शांति उन्हें फोकस करने में मदद करती है। इसीलिए वो अपने गाने के लिए बहुत सी इंफॉर्मेशन ढूंढ पाती है।
वो लगभग 12 बजे सोने चली जाती है और सोने से वो क्रिएटिविटी के दूसरे स्टेज में चली जाती है, जो है इंक्यूबेशन। जब वह सोती है तो बेथ का ध्यान अपनी क्रिएटिव काम पर नहीं रहता। इससे सुबह बेथ को आराम और इंस्पायर्ड महसूस होता है। वो क्रिएटिविटी के तीसरे स्टेज में पहुँच जाती है, जो है इल्यूमिनेशन। जब वो अपना ब्रेकफास्ट खाती है तो उन्हें एक आहा मोमेंट मिलता है। उन्हें अपने गाने के सही अल्फाज मिल जाते हैं और वो तुरंत उन्हें अपने पास रखे एक टिश्यू पेपर पर लिख लेती है। बेथ पूरी दोपहर अपने गाने को सुधारने में लगा देती हैं। वो कुछ अल्फाजों को बेहतर अल्फाजों से बदल देती है और उस धुन को बचाने के लिए बेस्ट इंस्ट्रूमेंट्स को चुनती है। अपने माइंड को मैनेज करने के लिए बहुत से ऑप्शंस हैं। आपको सिर्फ वो ढूँढने की जरूरत है जो आपको सबसे ज्यादा सूट करता है। नेक्स्ट चैप्टर है क्रिएटिव सिस्टम्स। एक बार डेविड बड्डी मुश्किल में थे। उन्हें अपने पॉडकास्ट के लिए डॉक्टर रॉक के साथ इंटरव्यू करना था। डॉक्टर रॉक डेविड के लिए एक इंस्पिरेशन थे। उन्होंने योर ब्रेन एट वर्क नाम की एक बुक लिखी थी, जिसकी मदद से डेविड ये समझ पाए थे कि क्रिएटिव वर्क में माइंड कैसे काम करता है। डेविड डॉक्टर रॉक को अपना आइडल मानते थे, लेकिन जिस दिन डेविड को डॉक्टर रॉक से बात करनी थी, उन्हें कई मुश्किलों का सामना करना पड़ अच्छा। पहले जो अपार्टमेंट उन्होंने रेंट पर लिया हुआ था, वहाँ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था। पूरे दिन वहाँ शोर रहता था। एक पॉडकास्ट को रिकॉर्ड करने के लिए इससे खराब हालत नहीं हो सकती थी। दूसरा, डेविड हाल ही में अपनी बुक लिखने के लिए पनामा सिटी में रहने आए थे और अपने नए मोहल्ले को इतने अच्छे से नहीं जानते थे, इसलिए उन्हें इस बात का कोई अंदाजा नहीं था कि इंटरव्यू के लिए उन्हें कोई अच्छी दूसरी जगह कहाँ मिल सकती थी। तीसरा, डेविड जानते थे कि इस इंटरव्यू का शेड्यूल बदलना नामुमकिन होगा, क्योंकि डॉक्टर रॉक जैसे जाने माने लोग हमेशा बिजी रहते हैं। इस जिंदगी में एक बार मिलने वाला सुनहरे मौके जैसा था। ऐसा लग रहा था कि यह साफ है कि क्या होने वाला है। डेविड को पॉडकास्ट कैंसिल करना होगा। उस दिन कुछ भी ठीक नहीं हो रहा था, लेकिन डेविड का क्रिएटिव सिस्टम एक्टिवेट हुआ और उन्होंने डॉक्टर रॉक को एक ईमेल लिखा। न जाने कैसे, लेकिन अचानक से वो नाउम्मीद महसूस नहीं कर रहे थे। उन्होंने हर उस प्रॉब्लम का उपाय निकाल लिया था जो उनके सामने आ रही थी। आखिर में डेविड डॉक्टर रॉक के साथ रिकॉर्डिंग करने में कामयाब हो गए थे। क्रिएटिव सिस्टम एक ऐसा रिपीटिंग प्रोसेस है जो आपको अपने क्रिएटिव काम को करने में मदद करता है।
ये आपको जानने में मदद करता है कि अपनी मेंटल एनर्जी को ध्यान में रखते हुए क्या स्टेप्स लेने चाहिए। क्रिएटिव सिस्टम को एक छाती की तरह सोचिए, जो आपके क्रिएटिव साइकिल और क्रिएटिविटी के स्टेज को कवर देता है। ये बेसिकली पूरे क्रिएटिव प्रोसेस की देखरेख करता है। क्रिएटिव सिस्टम को कम से कम क्रिएटिव दोस्त की ज़रूरत होती है। ये वो सबसे छोटी चीज़ है जो आप अपने क्रिएटिव काम को आगे बढ़ाने के लिए कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप एक राइटर हैं, सन आपका मिनिमम क्रिएटिव डोज है अपनी बुक का एक पैराग्राफ लिखना। मिनिमम क्रिएटिव डोज आपको अपनी दूसरी प्रायोरिटीज पर ध्यान देने में मदद करता है। क्रिएटिव काम के लिए ओपन लूप्स भी अच्छी चीज है। आइए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जब आप अपनी बिल्ली को खाना देते हैं तो आप ध्यान देते हैं कि उसका खाना खत्म होने वाला है। आप सुपरमार्केट से बिल्ली का खाना लेने के लिए एक मेंटल नोट बना लेते हैं। ये ओपन लूप इसलिए है क्योंकि कैट फूड खरीदना है। आपके दिमाग में लगातार चलता रहता है, तब भी जब आप दूसरा काम कर रहे होते। ओपन लूप आपके माइंड में जगह घेरे रहता है। ये मेंटल स्पेस, ये जगह तभी खाली हो सकती है जब आप उस काम को पूरा कर लेते हैं, यानी कैट फूड खरीद लेते हैं। ये एक नेगेटिव चीज जैसा लग रहा है, है ना? लेकिन ओपन लूप्स आपकी क्रिएटिविटी के लिए फायदेमंद होते हैं। ये आपके प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने में मदद करती है। आइए उस एग्जाम्पल पर वापस चलते हैं जहां आप एक राइटर थे और अपनी बुक के लिए एक पैराग्राफ लिख रहे थे। ये आपके दिमाग में एक ओपन लूप बनाता है जिसे आप अगले दिन और आगे आने वाले दिनों में वापस देख सकते हैं। इस तरह अगर आप अपना पूरा दिन राइटिंग में नहीं भी लगा पाते हैं तो भी आपको गिल्टी महसूस नहीं होगा। जब तक आप प्रोग्रेस कर रहे हैं, आप आगे बढ़ते रहेंगे और अपना मोमेंटम नहीं खोएंगे। क्रिएटिव सिस्टम की सबसे अच्छी बात यह है कि आप बहुत सारे ओपन लूप्स रख सकते हैं। एक लूप आपकी स्टोरी के प्लॉट से जुड़ सकता है, जबकि दूसरा स्टोरी के कैरेक्टर के बैकग्राउंड से। क्रिएटिव सिस्टम आपको बहाने बनाने से भी रोकता है। आप ये भी नहीं कह सकते हैं कि आपके पास टाइम नहीं है, क्योंकि मिनिमम क्रिएटिव डोज के लिए कुछ ही मिनट चाहिए होते हैं। और अब वो मोड जिसे हम कहते हैं कंक्लूजन, यानी अभी तक हमने जितने भी चैप्टर्स पढ़े और सुने, उनकी की लर्निंग, उसको हम यहाँ पर रिपीट करेंगे। सबसे पहले आपने सीखा कि mind management क्या होता है। इसका मतलब है अपने काम को करने के लिए सही मेंटल स्टेट बनाना। ये खुद से ये पूछना है कि मैं कौन सा काम करने के मूड में हूं और मैं ऐसा क्या कर सकता हूं जो उस मूड में फिट हो सके।
दूसरा, आपने सीखा कि अपने क्रिएटिव स्वीट स्पॉट को ढूंढकर आप Mind Management हासिल कर सकते हैं। डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट थिंकिंग अप्लाई करने से आप ऐसा कर पाएँगे। दोनों तरीकों से आप यूरेका मूवमेंट बना सकते हैं, जो आपके क्रिएटिव काम में अचानक आए कामयाबी की तरह होता है। अपने क्रिएटिव स्वीट स्पॉट को ढूँढने के लिए आपको अपने सबसे प्रोडक्टिव टाइम को पहचानना होगा। ज्यादातर लोग सुबह काम करना पसंद करते हैं क्योंकि उस वक्त के दौरान डिस्ट्रैक्शंस कम होती हैं। तीसरा, अपने क्रिएटिविटी के चार स्टेज के बारे में जानना। आपको कुछ कमाल बनाने के लिए इन सभी से गुजरना होगा। ये स्टेज प्रिपरेशन, इंक्यूबेशन, इल्यूमिनेशन और वेरिफिकेशन है। चौथा, आपने क्रिएटिव काम के साथ मेंटल स्टेटस के बारे में जान। ये स्टेट आपको क्रिएटिविटी के चार स्टेज को पूरा करने में मदद करते हैं। ये सात मेंटल स्टेट है: prioritise, explore, research, generate, polish, administrate और रिचार्ज। पांचवा, अपने क्रिएटिव साइकिल के बारे में जाना। ये क्रिएटिव काम करने और आराम करने के लिए टाइम निकालने का रिपीटिंग साइकिल है। क्रिएटिव साइकिल ये डिसाइड करता है कि कौन सा टाइम फ्रेम आपके लिए काम करता है, भले ही वो हफ्ता, महीना या कोई सीजन ही क्यों ना हो। छठा, अपने क्रिएटिव सिस्टम के बारे में जाना। ये क्रिएटिविटी के चार स्टेज और क्रिएटिव साइकिल की देखरेख करता है। ये ऐसा रिपीटिंग प्रोसेसेस है जो आपको क्या स्टेप्स लेने चाहिए या उन्हें कैसा करना चाहिए जैसे सवालों के जवाब ढूँढने में मदद करता है। आज पूरी दुनिया भागती हुई जिंदगी की आदी हो गई है। इसमें सभी जल्द से जल्द, ज्यादा से ज्यादा काम करने में लगे हुए, लेकिन चीजों को धीरे धीरे करने का अलग ही मजा है। तो उस प्रोसेस को एंजॉय कीजिए और जल्दबाजी मत कीजिए। जैसे कि कहावत है कि बढ़ी चीज है उन्हीं को मिलती है जो उसके लिए इंतजार करते हैं। और इसी बात को हमारे वेदों में कहा गया है कि धैर्यता में ही विजय है, यानी जिसके अंदर पेशेंस होता है उसकी जीत, उसकी विक्ट्री सर्टेन है। बहरहाल, इसी मोद्दाज पर यह समरी यहीं पर समाप्त होती है और उम्मीद करते हैं कि आज कल के डिस्ट्रक्शन के दौर में अपनी क्रिएटिविटी को बढ़ाने के लिए, खुद को फोकस रखने के लिए ये जितने भी टूल्स और लर्निंग आपको मिली वो आपके लिए इनवैल्यूएबल साबित होंगी और आप इन्हें अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट भी करेंगे। वैसे कौन सा चैप्टर, कौन सी लर्निंग आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रही, आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं, जिसे आप तुरंत इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। बहुत जल्द एक नई book summary के साथ फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक रखिए अपना बेहतर ख्याल। जय हिंद, जय भारत।